Hello guys, welcome to my YouTube channel. This is me Aniket Gupta. So guys, आज हम Trypanosoma gambiense की Pathogenesis पढ़ेंगे कि ये जो डिज़ीज़ कॉज करती है उस डिज़ीज़ में किस तरह के क्या-क्या नुकसान ये ह्यूमन की बॉडी के अंदर पहुंचाती है वो हम पढ़ेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हमने उस जो लास्ट इसका Part 1 था उसमें हमने ये पढ़ा था उसके life cycle के बारे में, इसका पूरा life cycle हमने देखा था, इस तरह की डायग्राम थी इसकी। ठीक है, सो अगर किसी ने वो वीडियो नहीं देखी है तो उस वीडियो की जो लिंक है वो, वो मैं इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, आप वहाँ से जाकर देख सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर बात की जाए Trypanosoma gambiense की जो इन्फेक्टिव स्टेज है वो कौन सी होती है, मेटासाइक्लिक ट्राइपोमेस्टिगोट्स। सो मेटासाइक्लिक ट्राइपोमेस्टिगोट बनती कहाँ पर है, यहाँ पर, इधर, ये। ठीक है, ये क्या है, मेटासाइक्लिक फॉर्म। बनती कैसे है, क्रिथाइडियल फॉर्म से। ठीक है, अब यहाँ पर ये मेटासाइक्लिक फॉर्म बन जाती है और यहाँ से ये कहाँ पर पहुँच जाती है, सलीवरी ग्लैंड में, किसके, सीसी फ्लाई के। और यहीं से सीसी फ्लाई बाइट करेगी किसको, वर्टिब्रेट होस्ट को, और यही कहाँ जाएगी, उसकी बॉडी के अंदर एंटर करेगा उसके ब्लड स्ट्रीम में। तो क्या था, मेटासाइक्लिक ट्राइपोमेस्टिगोट फॉर्म। Pathogenesis देखा जाए अफ्रीकन ट्रिपैनोसोमियासिस में डिफरेंट पार्ट्स जो हैं बॉडी के अफेक्टेड होते हैं। फॉलोइंग ऑर्डर में सबसे पहले स्किन अफेक्ट होगी, उसके बाद ब्लड, ब्लड और lymph nodes, and then blood and cerebrospinal fluid. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि इस, इसी के अंदर ये सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड जो है ये अफेक्ट होता है। यहाँ पर the fluid that surrounds the brain and spinal cord, पता होना चाहिए सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड किस, ऐसा फ्लूइड होता है जो किसको सराउंड करता है, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड को। जो मेनिंजीज होती हैं, मेनिंजीज होती हैं ना, जो ब्रेन की कवरिंग होती है, स्पाइनल कॉर्ड की कवरिंग होती है, उस कवरिंग के बीच में एक स्पेस होती है, उसके अंदर ये फ्लूइड होता है। सबसे पहले हम स्किन की बात करें, जहाँ पर जिस भी पार्ट पर जो सीसी फ्लाई बाइट करती है वहाँ पर एक बम्प जो है वो आ जाता है। ठीक है, वहाँ पे स्किन थोड़ी सी स्वेल कर जाती है। Two days to, few days to two weeks तक जो है वहाँ पर And it turns dusky red, थोड़ा थोड़ा ऐसे रेड रेड सा हो जाता है और वहाँ पर पेनफुल होता है और स्वोलन सोर वहाँ पर स्वेल हो जाता है, ठीक है, सोर्स जैसे वहाँ पर बन जाते हैं, ठीक है। ये था स्किन का। तो पता है काटेगा तो कुछ ना कुछ तो होगा ही स्किन के ऊपर। Secondly blood and lymph nodes. अब जो इन्फेक्शन है ये स्प्रेड करती है to the blood and lymph over a period of weeks और मंथ, ठीक है, ब्लड स्ट्रीम में लिम्फ नोड्स में फैल जाती है। Then people have fevers that come and go, आता जाता रहता है फीवर, ठंड सी लगती है, चिल्स, हेडेक होती है बहुत ज़्यादा और मसल और जॉइंट के में भी पेन होती है पर्सन को जिसको ये Trypanosoma जो है सीसी फ्लाई बाइट कर गई और उसकी बॉडी में Trypanosoma gambiense को डाल दिया। The face में स्वेल, फेस भी क्या कर जाता है, स्वेल कर जाता है temporarily. In some people a rash develops, कभी कभी क्या होता है रैशेज भी हो जाते हैं बॉडी के ऊपर और लिम्फ नोड्स जो है along the back of the neck, जो नेक के बैक में जो लिम्फ नोड्स होते हैं यहाँ पर ये लार्ज कर जाता है, नेक जो है वो स्वेल कर जाती है और अनीमिया भी डेवलप होने लगता है। जो हमारी हीमोग्लोबिन है वो धीरे धीरे ख़त्म होने लगती है, तो अनीमिया आरबीसीज ख़त्म होने लगते हैं, तो अनीमिया भी होने शुरू हो जाता है। ये था लिम्फ नोड्स और ब्लड में। अब आ गया ब्रेन एंड सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड में। अब यहाँ पर कैसे ये नुकसान पहुँचाएगी? जब ब्रेन और सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड अफेक्ट होता है, मीन्स ये अब जो Trypanosoma है ये धीरे धीरे लिम्फ नोड से बढ़ता और नेक से बढ़ता और कहाँ जाएगा, ऊपर जाएगा, ब्रेन के टिश्यूज़ में जाएगा। और जब ब्रेन के टिश्यूज़ पे जाके वहाँ फीड करती है, ये किसके ऊपर फीड करती है, सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड के ऊपर, ब्रेन के टिश्यूज़ के ऊपर, और वहाँ पर अफेक्ट होते ही ये ये पार्ट। उसके बाद अफेक्ट होने से हेडेक, बड़ी ज़्यादा हेडेक होने लगती है, पीपल ड्रॉजी फील करता है, पीपल को एक तरह से नींद सी आने लगती है, बहुत सो को ऐसे ही लगता है कि सोया ही रहता है, सोया ही रहता है, अपनी कंसंट्रेशन को लूज़ कर देता है और इनकी प्रॉब्लम रहती है बैलेंस और वॉकिंग में, क्योंकि हमारा ब्रेन जो है वो अफेक्ट हो रहा है तो ऑटोमेटिकली ये सब चीज़ें तो डिस्टर्ब होंगी होंगी। ड्रॉजीनेस वर्जन्स बहुत ज़्यादा हो जाती है ये, and people may fall asleep in the middle of activities. कोई भी काम करने लगेगा तो वो सो ही जाता है इंसान जो है वो, पर्सन जो है वो बिल्कुल सोया ही रहता है एक तरह से। अगर हम इसका ट्रीटमेंट नहीं कराएं तो डैमेज टू the brain, जितना डैमेज है ब्रेन को वो धीरे धीरे बढ़ता जाता है जिससे कोमा में जो पर्सन है वो पेशेंट है वो कोमा में भी जा सकता है और उसकी डेथ हो सकती है। डेथ जो है अकर कर जाती है मंथ्स में या विद इन टू और three years after symptom develop. Symptom के डेवलप करने के कुछ महीनों के बाद या फिर कुछ दो या तीन साल के बाद, डिपेंडिंग अपॉन द स्पीशीज़ कि कौन सी स्पीशी कॉज कर रही है, ठीक है, स्पीशी के ऊपर डिपेंड करता है। और death sometimes result from under nutrition और अदर इन्फेक्शन। तो कभी-कभी अंडर न्यूट्रिशन की वजह से न्यूट्रिशन प्रॉपर नहीं मिल पाता है उस पेशेंट को, या फिर बाकी किसी इन्फेक्शन की वजह से भी उसकी डेथ हो सकती है, क्योंकि इम्यून सिस्टम बहुत ज़्यादा वीक हो चुका है। अब बात आती है डायग्नोसिस की कि ये जो डिज़ीज़ है Trypanosoma जो है हमारी बॉडी ट्रिपैन, ये जो डिज़ीज़ कॉज करती है उसको बोलते हैं ट्राइपेनोसोमियासिस। ट्रिपैनोसोमियासिस जो है वो डिज़ीज़ का नाम है जो कौन कॉज करती है, Trypanosoma gambiense. और हमें पता है अफ्रीकन स्लीपिंग सिकनेस भी बोलते हैं, इसमें नींद जैसे ही आती रहती है, ठीक है। अब है डायग्नोसिस। डायग्नोसिस कैसे करेंगे? सबसे पहले हम ब्लड का सैंपल लेंगे या फिर फ्लूइड लेंगे लिम्फ नोड से। तो अगर उस फ्लूइड के अंदर या उस ब्लड के अंदर Trypanosoma हमें दिखता है तो इट मीन्स हमें ये डिजीज़ हो चुकी है, डायग्नोसिस, ठीक है। इसके बाद दूसरा होता है spinal tap and analysis of cerebrospinal fluid. क्या होता है, हमारी स्पाइनल कॉर्ड से जो है फ्लूइड लिया जाता है और स्पाइनल कॉर्ड से फ्लूइड लेने के बाद उसकी एग्जामिनेशन करते हैं, उसको देखते हैं। अगर उसके अंदर ये Trypanosoma पाया जाए तो मीन्स हमें ट्रिपैनोसोमियासिस हो गई है। तो ये क्या है इसका डायग्नोसिस। तो बाकी ये ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है इसकी। आप अगर एग्ज़ाम में अगर टाइम कम है तो आप इस तरह की जो है ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन बनाकर बना सकते हो, आपको मार्क्स अच्छे मिल सक मिल जाएंगे। सो ये था हमारा टॉपिक Trypanosoma gambiense का, जिसमें हमने लाइफ साइकिल, उसकी Pathogenesis सब डिस्कस किया है। सो आई होप आपको समझ आया होगा, और अगर आपको समझ आया होगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। And thank you guys, thank you so much.